हम और आप मिलकर के डिस्कशन कर रहे हैं कुछ ऐतिहासिकता की बातें, history की बातें, ठीक है जी। हाँ, आइए तो आज की जो मेजर बात हम करने वाले हैं, आज का जो हमारा टाइटल है वो तीन टाइटल्स को डिस्कस करेगा, जिसके आधार पर कहते हैं कि वर्तमान भारत में जो भारतीय राज व्यवस्था है वो इन्हीं तीन पर आधारित होती हुई दिखाई पड़ती है, 1909, 1919, 1935। तो चर्चा करते हैं एक एक करके हर चीज पर। सबसे पहली चर्चा 1909 के ऊपर क्या है, आइए सुनते हैं। मेरे प्यारे साथियों, 1909 में असल में ऐसा क्या हुआ था जो ऐतिहासिक रूप से इतना महत्वपूर्ण कहलाया? हमने तरीका ये अपनाया है कि हम थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रो आपको इसका देंगे, इसके बाद में इसके ऊपर लगभग 10 प्रश्न आपसे करवाए जाएंगे जो कि तुरंत आपसे 5 मिनट में सॉल्व हो जाने चाहिए। इसके बाद में फिर हम 1919 पढ़ाएंगे, इसके ऊपर 10 प्रश्न आपको देंगे और उसके बाद में 1935 पढ़ाएंगे, उसके अंदर हम आपको ऐसे ही 10 प्रश्न देंगे। ये हमने प्रयास करने का सोचा है, देखते हैं कितना अच्छे से ये एग्जीक्यूट होता है, कोशिश करते हैं, ठीक है। चलिए साथियों, तो सबसे पहली बात जो आपको पता होनी चाहिए वो मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं, और वो है 1909 के एक्ट के बारे में। कुछ बेसिक बातें हैं जिन्हें आप सुनने का प्रयास करें तो बेहतर होगा। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात यह है कि ये 1909 जो है वो असल में मार्ले मिंटो रिफॉर्म्स के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? मार्ले मिंटो रिफॉर्म्स के नाम से जाना जाता है। थोड़े ऐतिहासिक तथ्य है, ये आपको मालूम होना चाहिए। अच्छा, अब आप एक बार मुझे बता दीजिए कि ये मार्ले कौन थे और मिंटो कौन थे, ताकि उस आधार पर हम आप लोगों के साथ में आगे की बातें कर पाएं। बताइए मेरे प्यारे साथियों, मार्ले कौन थे और मिंटो कौन थे? हम्म, एक बार थोड़ा जल्दी करेंगे तो थोड़ा मेरे लिए फायदा रहेगा। भारत सचिव, ठीक है। अच्छा, इन दोनों में से एक, एक विद्यार्थी कह रहा है मार्ले सचिव थे और मिंटो यहां के उस समय के वायसराय हुआ करते थे, ठीक है ना। हाँ, देखिए इंपॉर्टेंट बात यह है, क्यों क्यों ये बात पूछी मैंने आपसे, जब हम 1858 पढ़ते हैं, 1857 के अंदर ब्रिटिशर्स की वजह से जब यहां पर वायसराय, यहां पर गवर्नर जनरल का पद खत्म कर दिया गया और उसकी जगह पर नया पद सृजित किया गया, जिस नए पद को नाम दिया गया था वायसराय। तो मेरे प्यारे साथियों, वायसराय के पद के सृजन के समय यह निर्धारित किया गया था कि एक भारतीय, मतलब एक भारत पर नेतृत्व करने के लिए एक सचिव का पद सृजित किया जाएगा और वो सचिव का पद जो है वो ब्रिटेन में मतलब बनाया जाएगा।
सचिव जो है वो इस प्रकार से समझिए, जैसे अमेरिका के अंदर रक्षा मंत्रालय जो है वो एक सचिव के अधीन होता है, ऐसे एक भारतीय सचिव नियुक्त किया गया, जैसे उसके अधीन में पूरा भारत था, तो एक तो भारत और उसके बाद में उसका यहाँ पर जो प्रतिनिधि है, जो क्वीन विक्टोरिया का यहाँ पर प्रतिनिधि है, वो प्रतिनिधि उसकी मदद करेगा, तो वो था वायसराय। तो ये दोनों आपस में मिलकर के पूरा की पूरा नियम कानून बनाते थे कि देश को कैसे चलाना है, ठीक है। तो मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पर सबसे पहली बात जो की गई थी वो क्या थी, आइए मैं आपको बताता हूं। देखिए, यहाँ पर एक बात और बात आपको यहाँ समझ में आनी चाहिए कि ये जो 1909 की बात हम करने जा रहे हैं, इस 1909 में बहुत ज्यादा जो दिक्कतें थी या फिर ये बहुत ज्यादा जो डिमांड्स थी वो पता है कहां से जुड़ी हुई थी? वो जुड़ी हुई थी 1905 से। 1905 की क्या कहानी है? 1905 में क्या हुआ था कि बंगाल का पार्टीशन हुआ था। बंगाल की पार्टीशन में बहुत ज्यादा अंग्रेजों की किरकिरी हुई थी लॉर्ड कर्जन के टाइम पर। यह माना गया था कि लॉर्ड कर्जन ने एक प्रकार से दुर्जन प्रकार का व्यवहार किया, हालांकि वो अपनी एक नीति में कारगर रहा कि उसकी वजह से कांग्रेस में डिस्प्यूट हो गया और कांग्रेस जो है वो नरम दल और गरम दल के अंदर बट गई। तो वो नरम दल और गरम दल के अंदर बट गई थी कांग्रेस, ठीक है। 1907 के अंदर वो सूरत अधिवेशन में नरम दल और गरम दल में बटी और 1906 में देखिए सिलसिलेवार तरीके से देखिए, 1905 में मतलब जो बंगाल विभाजन है वो होता है, 1906 के अंदर मुस्लिम लीग की मांग होती है। तो यहां पर आप देखिए, ध्यान से समझने का प्रयास करिए, 1905 में जो बंगाल का विभाजन हुआ था ना, उसके पीछे बोला तो ये गया था कर्जन के द्वारा कि प्रशासन चलाने में हमें दिक्कत आ रही है, लेकिन वास्तविकता में अंग्रेजों की मंशा थी कि ये हमारे साथ में क्या करें, फूट डालो और राज करो की नीति अपनाएं। यही कारण था कि 1906 में जब भारत के अंदर मुस्लिम लीग की स्थापना हो, तो ढाका के अंदर कहते हैं ना, आप आगा खान के बारे में जानकारी रखते हैं, तो मुस्लिम लीग की जो मांग थी असल में वो अंग्रेजों के द्वारा ही पनपाई गई थी। कहते हैं जिस प्रकार अठारह में अंग्रेजों में से डफरिन ने कांग्रेस को पैदा किया था, ऐसे ही अंग्रेजों के द्वारा ही क्या कार्य किया गया था, मुस्लिम लीग को पैदा किया गया था। और ये मुस्लिम लीग का जो संप्रदाय संगठन है ये जाकर के मिला था अंग्रेजों से कि भैया अब हमको आपने बना दिया है तो अब हमारी वजह से जो हमारी डिमांड्स है उन्हें भी पूरा किया जाए। तो ऐसा कहते हैं कि शिमला के अंदर एक जो है प्रतिनिधि मंडल आगा खां के नेतृत्व में, शिमला में आगा खां के नेतृत्व में, आगा खां कौन? तो आगा खां ये जो आपके मुस्लिम लीग वाला आगा खां है, इसके नेतृत्व में मेरे प्यारे साथियों मिलने गया शिमला और जाकर के अपने लिए सेपरेट इलेक्टोरेट की मांग करी। अब सवाल बनता है सर ये सेपरेट इलेक्टोरेट क्या होता है? सेपरेट इलेक्टोरेट का मतलब होता है प्रतिनिधित्व अलग व्यक्ति के पास हो। बोले कैसे? जैसे समझिए, मान लीजिएगा कि आप लोग एक जगह पर रहते हैं, वहां पर दस लोग एक जाति विशेष के हैं, दस लोग एक जाति विशेष के हैं या संप्रदाय विशेष के हैं।
तो वहां पर जो सौ लोग रहते हैं उनमें से दस अलग, दस अलग, दस अलग इस प्रकार से अगर हैं तो हर किसी का अपना नेता हो, यानी कि उनको अपना ही नेतृत्व मिले, ऐसा नहीं कि मुसलमानों का नेता हिंदू हो या सबका नेता एक हो, ऐसा नहीं, हर किसी का। तो ऐसी मांग करी किसने? अंग्रेजों ने मांग करी, सॉरी मुसलमान, मुस्लिमों ने मांग करी। किसके नेतृत्व में? मुस्लिम लीग के नेतृत्व में, ठीक है ना। तो अब यहां पर क्या होता है मेरे प्यारे साथियों कि इस बात को ध्यान में रखते हुए ही, हाँ जी, आरटीएस सौरभ लिख रहे हैं कि बीपीएससी के क्वेश्चंस देख करके मजा आ गया था, एग्जाम देने गई थी आज मैं बयालीस question out of 150 to 150 within 20 minute solve कर दिए, मैक्सिमम क्वेश्चन आपकी क्लास से थे, कनेक्ट हुआ, अच्छा लगता है आपकी सारी क्लासेस। बहुत बढ़िया भैया सौरभ, बहुत सारे क्वेश्चंस बीपीएससी में हमारी क्लास से आए हैं, ये सुनकर के हमें बहुत अच्छा लग रहा है, थैंक यू सो मच भाई। हाँ जी, अब सुनिए मैं क्या बोल रहा हूँ कि मेजर प्रोविजंस फिर क्या थे जब मार्ले मिंटो, तो इस बात को सुनकर के मेरे प्यारे साथियों हुआ क्या, इस बात को सुनने के बाद में, इस बात को सुनने के बाद में क्या हुआ कि अंग्रेजों ने एक समझदारी चली। क्या समझदारी चली कि भाई अब इनके नेतृत्व में डिमांड हमारे पास आई है तो क्यों ना इनके काम को भी कर दिया जाए और भारत में फूट डालो राज करो की नीति भी पूरी कर दी जाए। और कांग्रेस इतने दिनों से कह रही थी कि हमें भी प्रतिनिधित्व चाहिए, हमें भी आपकी जो विधानसभा बैठती है, लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है, इसमें हमारी भी प्रतिनिधित्व हो, यहां पर मेंबर्स की संख्या बढ़ाई जाए। इन बातों को सुनते हुए मेरे प्यारे साथियों ये सारे कार्य किए गए और सुधार का नाम निकल करके आया मार्ले मिंटो सुधार। मार्ले मिंटो सुधार के अंदर क्या किया गया मेरे प्यारे साथियों, यहां पर लेजिस्लेटिव काउंसिल्स, लेजिस्लेटिव काउंसिल्स तो ऐसे समझिए विधान परिषद जो है सेंटर के अंदर और प्रोविंसेस के अंदर यानी राज्यों के अंदर, उनमें सदस्यों की संख्या को इंक्रीज कर दिया गया। तो पहला काम क्या किया गया, सेंट्रल लेजिस्लेटिव जो काउंसिल थी उसमें सदस्यों की संख्या 16 से बढ़ाकर के 60 कर दी गई। पहला कदम तो ये उठाया, नंबर एक है ना। अभी सुनिएगा ध्यान से, मुश्किल से पांच मिनट में मार्ले मिंटो खत्म कर देंगे हम और फिर सवाल करेंगे, तो ऑब्वियसली आप सारे सवाल सही भी कर देंगे, तो हम इस चीज को थोड़ा बोलते चल रहे हैं। नंबर एक, पहली बात 16 से लेकर के 60 कर दिया गया सदस्यों की संख्या को। दूसरा, जो प्रोविंसेस हैं कौन कौन से, बंगाल, मद्रास, मुंबई और यूनाइटेड प्रोविंस जो थे, यहां पर 50-50 सदस्य कर दिए गए। और पंजाब, बर्मा और आसाम ये तीन प्रोविंस थे, यहां पर 30-30 सदस्य कर दिए गए थे। ठीक है, तो ऐसे करके यहां पर सदस्यों की संख्या लेजिस्लेटिव काउंसिल्स के अंदर बढ़ा दी गई। अब यह जो लेजिस्लेटिव काउंसिल बनी थी, चाहे सेंटर हो या फिर प्रोविंस हो, यानी प्रोविंस बोले तो राज्य हो, यहां पर सदस्यों को चार कैटेगरी के अंदर बांट दिया गया था। कौन सा? एक कैटेगरी रखी गई थी गवर्नर जनरल और उसकी एग्जीक्यूटिव काउंसिल, जैसे भारत में होता है संसद और संसद के अंदर प्रधानमंत्री और कैबिनेट, तो कैबिनेट और प्रधानमंत्री एकदम हो गए एक्स ऑफिशियो मेंबर। वैसे ही वहां पर जो वायसराय है और गवर्नर जनरल के जो लोग हैं वो एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल बनाए, जिसे हमने क्या कहा, एक्स ऑफिशियो मेंबर कहा।
दूसरा हुआ नॉमिनेटेड ऑफिशियल मेंबर्स। इसमें क्या था? इसमें गवर्नर जनरल के द्वारा जिन्हें नॉमिनेट किया जाता था कि भाई इस व्यक्ति को हम चाहते हैं कि सदस्यता दे दी जाए, उस प्रकार का नॉमिनेटेड मेंबर था। इसके बाद और कौन था? इसके बाद में मेरे प्यारे साथियों नॉमिनेटेड नॉन ऑफिशियल मेंबर था। मतलब यहां पर वो व्यक्ति शामिल किए जाते थे जो गवर्नर जनरल ने तो नॉमिनेट किए, लेकिन वो सरकारी सदस्य नहीं थे। आप सोच के देखिए कि केंद्र के अंदर सदस्यों की संख्या 60 कर दी गई है। दिमाग में आएगा ना कि ये 60 थे कौन? तो 60 में गवर्नर की खुद की खुद की जो काउंसिल है उसके सदस्य, मतलब एक्स ऑफिशियो यानी कि गवर्नर की अपनी कैबिनेट। दूसरा कौन था? गवर्नर ने अपने ही ऑफिसों में से सरकारी लोगों को चुना कि बेटा तुम आकर के हमारी लेजिस्लेटिव काउंसिल के सदस्य बनो, तो वो भी नॉमिनेट कहलाए, लेकिन वो कौन से थे? नॉमिनेटेड ऑफिशियल मेंबर्स थे। तीसरा कौन सा था? नॉमिनेटेड नॉन ऑफिशियल्स मेंबर। तो नॉमिनेटेड नॉन ऑफिशियल क्या था? उसके अंदर अंग्रेजों की जगह पर, मतलब सरकारी कर्मचारियों की जगह पर गवर्नर जनरल की पसंद से ही लोगों को रखा गया था, ठीक है ना। तो ये तीसरी कैटेगरी हो गई। चौथी कैटेगरी कौन सी थी? भारतवासियों में से ही चुन चुन करके रखे गए लोग, यानी इलेक्टेड मेंबर्स। तो elected by different categories of Indians. तो ऐसे जो थे मेरे प्यारे साथियों, मिलकर के भारत के अंदर लेजिस्लेटिव काउंसिल का निर्माण किया गया था। अच्छा, तो अब क्या हुआ? ये जो इलेक्टेड मेंबर्स थे ये इनडायरेक्टली इलेक्ट किए गए थे। Elected members were elected indirectly, मतलब क्या हुआ कि जो इंडियंस लिए गए थे यहां पर उनको अप्रत्यक्ष रूप से चुना गया था। मतलब क्या हुआ, जो लोकल बॉडीज थी जहां पर लोग चुन के आए थे उनके द्वारा लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए मेंबर चुन करके आए थे। लोकल बॉडी हुई, चैम्बर ऑफ कॉमर्स हुए, जमींदार हुए, यूनिवर्सिटीज हुई, ट्रेडर कम्युनिटी हुई, मुस्लिम्स हुए, उन सब में से निकाल करके फिर जाकर के इलेक्टेड मेंबर को निकाल करके लाया जाता था। क्या आपको मेरी ये बात समझ में आ रही है? इससे हुआ क्या? इससे हुआ क्या कि भाई अल्टीमेटली उनके पास में वो लोग पहुंचे जो ऑलरेडी बहुत संपन्न थे। ये बात आपको अच्छे से समझ में आनी चाहिए। जहां तक राज्यों की बात है, वहां पर नॉन ऑफिशियल मेंबर जो थे वो मेजोरिटी में आ गए। नॉन ऑफिशियल बोले तो जो कि सरकारी सदस्य नहीं है लेकिन गवर्नर ने बिठाए हुए हैं, ठीक है ना। तो ऐसी स्थिति में मेरे प्यारे साथियों, यहां पर लेजिस्लेटिव काउंसिल में पहली बार भारतीयों को जगह मिली, यही अपने आप में बहुत बड़ी बात है। दूसरी बड़ी बात क्या हुई मेरे प्यारे साथियों, यहां पर सेपरेट इलेक्टोरेट की व्यवस्था अपनाई गई, प्रत्यक्ष निर्वाचन की व्यवस्था मुसलमानों के लिए मार्ले मिंटो सुधारों के अंदर ये अपना ली गई थी। इसके अलावा मेरे प्यारे साथियों और क्या हुआ, जो सदस्य थे वो उनके बजट पर डिस्कशन कर सकते थे, और यहां पर बजट पर डिस्कशन तो कर सकते थे, साथ में वो पूरक प्रश्न भी पूछ सकते थे। पूरक प्रश्न का मतलब समझते हैं? पूरक प्रश्न का मतलब हुआ कि साहब आपने पूछा मुझसे कि सर ये आंसर कैसे हुआ, मैंने अपनी तरफ से आंसर दे दिया। भाई आपने पूछा कि सर आ, क्या बोलते हैं, आज का पेपर कैसा था? मैंने कहा भाई पेपर बहुत अच्छा था। अब आपने पूछा सर अच्छा क्या था, कौन से सब्जेक्ट में क्या था, तो मेरे क्वेश्चन से ही कनेक्ट करके आपने दूसरा सवाल पूछ लिया, तो ये पूरक प्रश्न कहलाता है। जैसे आपने पूछा कि भाई क्या बोलते हैं सर मुझे, आपने कोई सवाल पूछा, जैसे मान लीजिए कि सर बताइए कि भारत के अंदर, भारत में अगला चुनाव कब होगा, मैंने आंसर दे दिया कि भाई तब होगा, मैंने अपनी तरफ से रैंडम आंसर दे दिया, भाई अगला लोकसभा चुनाव कब होगा, मैंने कहा 2021 में होगा। अब आपने सुनकर के ये तो कहा ना है सर क्यों भाई 2021 में क्यों, टर्म तो पूरा 2024 में होगा। तो आपने इस पे पलट के जो सवाल पूछा ना, ये पूरक प्रश्न कहलाता है। हमको पहली बार सोचो प्रश्न के ऊपर प्रश्न पूछने की आजादी दी गई थी, और आज हमारी संसद देख लो कुर्सी तोड़ते हैं सांसद। यहाँ पर पहले बार हम लोगों को जहां बोलने की आजादी दी गई थी, आज इतने आजाद हो गए हैं कि कुर्सी तोड़ने सांसद पहुंच जाते हैं। एनीवे, अच्छा दूसरी बात, ये जो लोग लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर बैठे हुए होंगे, ये कोई भी विदेश नीति के ऊपर चर्चा नहीं करेंगे, ठीक है। दूसरा, किसी भी प्रिंसली स्टेट से कैसे बिहेव करना है ये बात में चर्चा नहीं की जाएगी, ठीक है। और मजेदार बात, जो वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी ना, एग्जीक्यूटिव काउंसिल यानी कि एक तरह से वायसराय की अपनी जो कैबिनेट थी, उसमें मेरे प्यारे साथियों एक व्यक्ति को ऐड किया गया जिनका नाम था सत्येंद्र पी सिन्हा, एस पी सिन्हा, जो कि पहले व्यक्ति थे जो कि अंग्रेजों की काउंसिल में जाकर के शामिल हुए थे, ठीक है ना। ऐसे ही जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हुआ करता था भारत में, भारत का नहीं था वो, मार्ले जो था ना, मार्ले जो कि अमेरिका में वो यू, वो यूके में बैठता था, जिसके पास पंद्रह व्यक्ति हुआ करते थे, उसमें दो व्यक्ति इंडियन भी बिठाए जाने लगे। फायदा क्या हुआ भाई, अब वो इंडिया के बारे में लोगों को ज्यादा जानकारी तरीके से दे पाता था, मतलब उन लोगों को इंडिया के बारे में समझा पाता था। तो उम्मीद है सभी साथियों को यह बात अच्छे से समझ में आ गई होगी कि मार्ले मिंटो रिफॉर्म्स किस प्रकार से खास थे। बोलिए साहब, क्लियर हो गया? ये सभी साथियों को अच्छे से समझ में आ गया जो मैंने आपसे कहा? एक बार थम्स अप कर दीजिए। अब मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछ ले रहा हूं, जल्दी से आप लोग उसके अंदर आंसर कर दीजिए। तो ऐसे करके हम चलने का प्लान बनाए हैं, मैंने जो पढ़ाया उसी से आप लोगों को, हाँ जी, तो हाँ जी, सबसे पहली बात तो मेरा रेफरल कोड जान लीजिए, अंकित टेन मेरा रेफरल कोड है। इसका उपयोग करके आप अनअकैडमी पर कोई भी कोर्स परचेज करें, चाहे यूपीएससी हो या एसएससी, वो परचेज खरीद सकते हैं। सुबह सवा दस बजे आप लोगों की लक्ष्मीकांत चल रही है, स्पेशल क्लास में चल रही है। आज हमने वहां पर सिटीजनशिप और यूनियन टेरिटरी डिस्कस किया था। आप भी भविष्य में, मतलब अगला टाइटल भी हमने बता रखा है कि कब क्या डिस्कशन होगा, और ये सारा के सारा शेड्यूल है। एनीवे, पहला प्रश्न देखिए आपके सामने है, क्या है? निम्नलिखित में से किस वर्ष मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम को भारत में लाया गया था? है बहुत आसान सवाल, जल्दी से आंसर देते जाइए। तो ये सारी की सारी बातें आपको मैंने बता दी हैं, अब जल्दी जल्दी आंसर करते जाइए। थोड़ा।
हाँ जी साथियों, हाँ तो फिर 1909 समझ में आ गया। चलिए आज नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने भारत में सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल को प्रस्तुत किया? यानी कि आप लोगों के सामने जो सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल हुआ, यानी कि आपने सेपरेट इलेक्टोरेट की बात की कम्युनली, तो वो किसमें किसने शुरू किया गया? क्लियर है, समझ में आ रहा है? मतलब अब अब रिलेटिवली सारी चीजें अच्छे से समझ में आ रही है ना, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है ना? ऑल वेल। चलिए इसके बाद में, इसके बावजूद भी आप लोग गलत कर दे रहे हैं, या तो आप लोग उस समय नहीं सुन रहे थे और या अब नहीं सुन रहे हैं, पता नहीं क्यों ऐसा कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम को मार्ले मिंटो सुधार के नाम से जाना जाता है? सारे दाएँ बाएँ से कनेक्टेड क्वेश्चंस अभी मैंने समझाया, अब आपके बन गए। इंडिया में जो कमेटी के अंदर सदस्य थे उनका नाम एसपी सिन्हा था बेटा। कौन पूछे? पवन गुप्ता, एसपी सिन्हा बेटा, है ना? जी हाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्ले मिंटो सुधार 1909 के द्वारा केंद्रीय परिषद की क्षमता 16 से बढ़ाकर के कितनी कर दी गई थी? अभी बताया मैंने आप लोगों को, नंबर्स भी बोले सारे के सारे। शुभम कुमार बार बार कह रहे हैं क्वेश्चंस नहीं दिख रहे और बच्चे धाड़ धाड़ आंसर कर रहे हैं। तो बेटा एक बार शुभम, शायद इंटरनेट में आपके कोई दिक्कत आ रहा होगा, एक बार देख लीजिए बेटा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1909 में भारत परिषद अधिनियम के तहत किसे गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी में प्रथम भारतीय विधि सदस्य नियुक्त किया गया था? तो ये मैंने आप लोगों को बता दिया, ठीक है, समझा दिया ना मैंने आपको अभी, यही तो समझाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1909 में मार्ले मिंटो के आधार पर गठित होने वाली विधान परिषद के सदस्यों का निर्वाचन किस विधि से हुआ था? ये अभी हाल पूछा है। मुझे नहीं लगता कि आपको इनमें से किसी भी प्रश्न में कोई दिक्कत आई होगी।
डन है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अभी मैंने बताया आप लोगों को इनडायरेक्ट इलेक्शन के द्वारा चार प्रकार के सदस्य थे, हो गए। सदस्यों को आर्थिक प्रस्तावों पर बहस करने, उनके विषयों पर संशोधन प्रस्ताव रखने जैसे अधिकार किस अधिनियम के तहत दिए गए थे? जस्ट अभी हाल मैंने आप लोगों को बताया कि किस प्रकार से भारतीय सदस्यों को बोलने का अधिकार दिया गया और बोलने के अधिकार के साथ-साथ उन्हें और अधिकारों में बहस करने का अधिकार भी दिया गया। कौन सा एक्ट था? बजट पर चर्चा भी हो गई। अब आपको समझ में आ गया, मेरी 10 मिनट की ब्रीफिंग में हमारे सारे क्वेश्चन सही हो गए। मजा आ रहा है? हाँ भाई, थम्स अप कर दीजिए एक बार। निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल को सार्वजनिक निर्वाचन का जनक कहा जाता है? मतलब कम्युनल जो वो है, सांप्रदायिक जो वो है कार्यक्रम, उसका जनक कहा जाता है। जी हाँ, बिल्कुल, मिंटो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। कहाँ गया क्वेश्चन नहीं गायब है भाई इसमें से। कोई बात नहीं। निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश अधिनियम ने से लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई थी? निम्नलिखित में से किस अधिनियम की वजह से लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई थी? हम्म, अब यहीं से मामला बदल गया। चलिए तो अब दूसरा पढ़ने का टाइम आ गया है। ठीक है, क्लियर? तो यहां से आगे अब दूसरा पढ़ने का समय आ गया है। पढ़िए मेरे प्यारे साथियों। तो अब हम शुरू कर रहे हैं आपके सामने 1919 एक्ट। कोई बात नहीं, आप लोगों को लगा अब तो हर क्वेश्चन का आंसर 1909 ही देना है, आप भी गलत नहीं थे, करते चले गए, है ना भाई? <laughs> हाँ जी, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हो जाता है। हाँ जी साथियों, अब बढ़ते हैं आगे की तरफ। क्या हुआ मेरे प्यारे साथियों, अब होता यह है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 तक तो सारी काम सही थे। 1909 के बाद में चर्चा होने लगी कि भाई किस प्रकार से देश आगे बढ़ेगा। ऐसी स्थिति में 1914 में हो गया विश्व युद्ध। 1914 में जब विश्व युद्ध हुआ तो विश्व युद्ध के दौरान एक प्रकार का ऐसा माहौल क्रिएट हो चुका था कि इंडियंस की सहायता के बिना जीता नहीं जाएगा, है ना। तो विश्व युद्ध के दौरान इंडियंस को बिना पूछे ही ले जाया जाने लगा, बेटा तुम तो हमारे एम्प्लॉय हो, चलो। लेकिन इंडियंस ने कहा कि हम लोग साहब समुद्र की यात्रा के समर्थक ही नहीं है, हम लोग पता है समुद्र में जाना गुनाह समझते थे, तो बोले हम तो नहीं जाएंगे, कोई बात नहीं। तो अब ऐसी स्थिति में प्रभावशाली लोगों के संपर्क में आया गया, प्रभावशाली लोगों के संपर्क में आया गया, उनसे पूछा गया कि भाई एक काम करो, आप लोग कहो अपने जवानों से कि वो युद्ध में जाएं। तो ऐसी स्थिति में, हाँ जी, तो ऐसी लक्ष्मीकांत में ये लिखा है कि पीएससी उन्नीस सौ नौ में स्टार्ट करने की ट्राई किया गया था, हाँ अपोज की वजह से। अच्छा, तो सिंह साहब आपने अपने आंसर को प्रूव करने के लिए लाइन लिख दी कि लक्ष्मीकांत में यूं लिखा है कि पीएससी को स्टार्ट करने की उन्नीस सौ नौ में कहा गया था, ट्राई बहुत किया गया था पर अपोज करने की वजह से नहीं हो पाया। तो बेटा एक बात बताओ, ऐसे तो ट्राई तो मतलब मैं कुछ बोल दूंगा तो तुम बुरा मान जाओगे, हमारे आने में भी ट्राई बहुत हुआ है। एनीवे, तो मुद्दा ये है कि भैया जो हम लोग कर रहे हैं ना, ये सारी चीजें आपको फाइनली पढ़ाई जा रही हैं। कोई भी चीज एक बार में तो नहीं हो गया ना। भारत ने आजादी के लिए तो दो सौ साल से मेहनत की है, लेकिन तब जाके कहीं हम आजाद हुए, है ना। तो ट्राई से नहीं होता है बेटा, है ना। तो क्या ही बोला जाए, तुमको नादान परिंदे हो, छोड़ो। हाँ जी सुनो भाई, उन्नीस सौ सोलह और उन्नीस सौ इक्कीस, ध्यान से सुनने की बात यह है मेरे प्यारे साथियों, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड के उससे कहा जाता है इसको, है ना, उन्नीस सौ सोलह से। अब सुनिए होता क्या है कि हम लोगों से आ, ये कहा गया अंग्रेजों के द्वारा कि भाई देखिए अगर आप विश्व युद्ध में चलेंगे तो हम आपकी सुनवाई करेंगे, क्योंकि आप लोग हमसे चाहते क्या हैं। तो इंडियंस तो एक ही चीज चाहते थे, क्या चाहते थे? बोले सर इंडियंस तो यही चाहते थे, क्योंकि उन दिनों होम रूल लीग का आंदोलन चल रहा था, हम लोग तो चाहते थे कि स्वशासन हो, हमारा शासन आए, यानी स्वराज की स्थापना हो। तो मॉन्टेग्यू ने उस समय जो ब्रिटिश सचिव हुआ करते थे, हम लोगों को सेक्रेटरी थे वो उस समय, उन्होंने एक आश्वासन दिया कि चिंता मत करिए, हमारा प्रयास है कि धीरे धीरे आने वाले टाइम में अंग्रेज लोग जो हैं वो आपको ही उत्तरदायी शासन दे देंगे। उत्तरदायी शासन का मतलब हुआ कि आप अपना शासन चलाएंगे, ऐसी व्यवस्था हम लोग कर देंगे।
ठीक है ना। चलिए, तो अब हो गई सारी बातें। तो ऐसी स्थिति में मॉन्टेग्यू की इस घोषणा को जो 1917 में हुई थी, इससे कांग्रेस बहुत खुश थी और इतनी खुश थी कि बेटा मांग सको तो 1919 वाला जो अधिनियम आएगा उसी में मांग लो। क्या मांग लो? आजादी, हमको चाहिए आजादी। तो ऐसी स्थिति में भाई साहब कि जब उन्होंने आजादी डिमांड करना चाहिए 1919 के अंदर, तो अब बड़ा सवाल ये बनकर के आया कि हम लोगों की एक्सपेक्टेशंस तो थी हाई, और लेकिन भाई साहब खोदा पहाड़ निकली चुईया, क्योंकि 1919 तक अंग्रेज जो हैं वो वर्ल्ड वार जीत चुके थे। अब ऐसी स्थिति में भारत वाले तो अपेक्षा लगाए बैठे थे कि आजादी दोगे, आजादी की जगह आप हमको एक नया अधिनियम पकड़ा दिए जिसमें तुलनात्मक रूप से थोड़ी व्यवस्थाएं ज्यादा थी, लेकिन आजादी नहीं थी। इस बात से भारत वाले बहुत नाराज हो गए थे, बड़ा बड़ा विरोध हुआ था, ठीक है। और यही कारण था मेरे प्यारे साथियों कि आपने इसी के बाद में असहयोग आंदोलन के बारे में भी सुना हुआ है। एनीवे, चलिए तो अब बढ़ते हैं मेरे प्यारे साथियों, प्रिंसिपल फीचर क्या थे जिसकी वजह से ये सारी की सारी बातें हुई थी, बताते हैं अब आपको। मेरे प्यारे साथियों, सबसे पहला 1919 में जो सबसे प्रमुख चीज लाई गई वो थी डायआरकी। डायआरकी क्या होते हैं? द्वैध शासन। अब ये द्वैध शासन क्या होता है सर? द्वैध शासन होता है कि आपके अच्छा चलिए ऐसे समझाते हैं द्वैध शासन क्या होता है। <clears throat> आपके घर में पिताजी और भाई साहब दो बड़े भाई हैं, आप मतलब आपका एक बड़ा भाई है और माताजी हैं और पिताजी हैं, है ना। आप प्रजा हो, घर के लिए आप प्रजा हो। आपके बड़े भाई साहब या बड़ी दीदी और माताजी ये तो सब आप बड़े हैं ही, और पिताजी हमारे एकदम घर के गवर्नर जनरल ठहरे, ऐसे समझ के चलिए। गवर्नर जनरल साहब ने हम जैसी प्रजा पर शासन करने के लिए कुछ अधिकार बांटे। अब भाई जो है हमारा या बहन जो है हमारी, वो हमारे पार्टी की है। पार्टी की मतलब यह है उनकी भी हालत रहती हमारी जैसे ही है, लेकिन उन्हें थोड़ा सीनियर बना लिया गया है कि तुम बेटा हमारे ऊपर शासन कर सकोगे। ठीक बात है। अब क्या किए, पिताजी घर में एक दिन बैठे और प्रसन्न हुए और कहे कि देखो अपन को ना ये जो छुटका है हमारा, इसके ऊपर पूरा ध्यान देना है, और इस पर ध्यान देने के लिए अब एक काम करते हैं, हम आप लोगों को, आप लोगों को बोले तो माताजी को बोले और उनके इनको बोले कि आ, हमारे भाई साहब को बोले कि भैया एक काम करो, आप लोगों को मिलकर के इस छोटे का ध्यान रखना है। अब नियम बांट दिए उन्होंने। माताजी से कहा कि तुम तो ध्यान रखोगी इसका कि ये कहीं घर में देरी से तो नहीं आता है। बोले ठीक है साहब, हम रख लेंगे ध्यान। अच्छा, दूसरा तुम ये ध्यान रखोगी कि कहीं ये कुछ गलत हरकत तो नहीं कर रहा है, दोस्तों से मिलने तो नहीं जा रहा है, टेलीफोन पर रात रात भर बतिया तो नहीं रहा है। हमारे जीवन की जो आजादी वाले फीचर थे ना, वो तो दे दिए माताजी को। कैसे वाले कि देखो कहीं दोस्तों से लेट तो तक तो बात नहीं कर रहा है, नशा पत्ता तो नहीं कर रहा है, इसका मुंह सूंघो जब ये आए वापस, इसकी उंगलियां सूंघो, इसके होठों का रंग देखो, ये सारे काम तो दे दिए मम्मी जी को कि बेटा आप जो है मैडम ये देखेंगे। अच्छा, और आपको तो मालूम ही है कि हमारे घर की जो सारी की सारी बातें हैं, हमारी जितनी भी कुटाई हुई होती है उसके पीछे सबसे बड़ा मतलब महत्वपूर्ण योगदान जो रहता है वो माता जी का रहता है, क्योंकि माता जी खुद तो ठोकती नहीं है, पिताजी को शिकायत कर देती हैं। अच्छा, तो ऐसी स्थिति में माताजी वाला एपिसोड समझ में आ गया। प्रजा है हम, हम पर शासन कौन कर रहा है? एक तरफ माताजी शासन कर रही हैं। अब बड़े भाई साहब की भी बात करते हैं, शासन वो भी हम पर कर रहे हैं, लेकिन उनका शासन कुछ इस प्रकार से है। क्या उनको बोला गया कि भैया सुनो, भाई भाई साहब, बड़े भाई साहब से बोला गया कि भाई सुनो ऐसी बात है, आप जो है ना इसके ध्यान रखिएगा कि ये पढ़ाई लिखाई तो ठीक से कर रहा है, मतलब ये जब बैठता है पढ़ने तो लिखता है कि नहीं लिखता है, मतलब पढ़ते समय जो है लिखे लिखाई वखाई करता है कि नहीं करता है। बोले ठीक है साहब हम देख लेंगे। अच्छा तुमको ये भी देखना है कि ये बोल बोल के पढ़ता है कि नहीं पढ़ता है। अच्छा ठीक है साहब हम देख लेंगे। अच्छा सुनो, इसका ये भी देखना कि इसके जेब में जो पैसा है कहीं वो कम तो नहीं हो गया है, मतलब ये जो रोज लेके जाता है उसमें कहीं ज्यादा खर्चा तो नहीं हो गया है। मतलब एक काम ऐसा हुआ कि जो नियंत्रण पिताजी खुद रख सकते थे अब वो दो लोगों में बांट दिया। अब भाई साहब तो हमारे पक्ष के आदमी ठहरे, तो वो थोड़ा थोड़ा हम पर लीनियंट होना तो चाहते थे। जैसे हम लोग अगर मान लीजिए पढ़ रहे हैं और पढ़ते पढ़ते झपकी भी ले लिए, पापा जी उनसे पूछे कि हाँ बेटा बताओ क्या कुछ पढ़े थे ये, तो उन्होंने आंसर दिया हाँ पापा सही पढ़ रहे थे, उन्होंने हमारी झपकी भी छुपा दी। लेकिन भाई साहब तो खुद ही माता जी के अधीन है, मम्मी जी जो है वो भाई साहब की भी निगरानी पूरी पूरी रख रही हैं। अब हो क्या रहा है, ये हो ये रहा है कि हम रहे अकेले, हम पर शासन कर रहे हैं दो लोग, लेकिन उनमें भी जो शासन कर रहे हैं उनमें सही मायने में शासन कर रही है माताजी। तो माताजी और भैया इनके पास में नियम देने वाला कौन था? पिताजी, जो कि हमारे घर के थे गवर्नर जनरल। इनमें से पापा जी ने अपने जैसे जो कठोर कानून थे वो रखे माताजी के पास में। तो जो माताजी के पास कठोर कानून रखे थे वो कहलाए रिजर्व लिस्ट के कानून। कैसे कानून कहलाए? रिजर्व लिस्ट के कानून। और जो कुछ अधिकार छोटे मोटे बड़े भाई साहब को दे दिए गए थे वो कहलाए आप लोगों के ट्रांसफरेबल कानून। क्या कहलाए? ट्रांसफरेबल कानून। तो ऐसी व्यवस्था जिसमें किसी एक जगह पर व्यवस्था का पालन होने के लिए विषयों को दो भागों में बांट दिया गया हो, इस परिस्थिति को हम कहते हैं डायआर्की। तो अंग्रेजों ने क्या किया? अंग्रेजों ने जो अपनी कैबिनेट बनाई थी उसमें से कुछ पद तो रख लिए अपने वाले लोगों के पास और कुछ पद बांट दिए हम इंडियंस को, लेकिन जो बांटे वो पद ऐसे थे कि वो ज्यादा प्रभावशाली नहीं थे। तो हम तो थे प्रजा, और हमारे पास में क्या हुआ, जो हमारे प्रजा के ऊपर शासन करने के लिए लोग थे वो बट चुके थे। बोलिए इतनी बात समझ में आई या नहीं आई, है ना? ये थी डायआर्की, क्लियर है? अच्छा अब क्या होता है साथियों, इसके अलावा ये डायआर्की आई कहां पे? प्रोविंसेस में आई। केंद्र में ऐसी डायआर्की का कोई भी उपबंध नहीं था। तो प्रोविंसेस में गवर्नर जनरल होता था क्या? नहीं सर। तो केंद्र में, मतलब सॉरी, प्रोविंसेस में गवर्नर जनरल होता था क्या? बोले नहीं। तो क्या होता था वहां? तो सर गवर्नर होता था। तो बोले ठीक है, तो गवर्नर और एग्जीक्यूटिव काउंसिल दो चीजें बन गई। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर क्या हुआ?
गवर्नर जो है उसको राज्य का प्रधान बना दिया गया। जैसे आज भी देखते हो ना आप, आज राष्ट्रपति तो हमारे देश के प्रधान है, लेकिन गवर्नर तो राज्य के प्रधान है ही ना। चलिए, इसके अलावा फिर क्या हुआ? इसके अलावा मेरे प्यारे साथियों, जो विषय थे, जैसे आज भी आप पढ़ते हैं अनुसूची सात के अंदर विषयों का बंटवारा, केंद्रीय सूची और राज्य सूची के विषय पढ़ते हो, ऐसे ही अंग्रेजों ने किया मेरे प्यारे साथियों, विषयों का बंटवारा कर दिया। किस किस में? रिजर्व लिस्ट में और ट्रांसफर, सॉरी, विषयों का बंटवारा कर दिया केंद्रीय विषय सूची के विषय और राज्य सूची के विषयों में, ठीक है ना। और वैसे हम आपको बता ही चुके हैं सब्जेक्ट रिजर्व हो गए और ट्रांसफरेबल हो गए, ये प्रमुख प्रमुख बातें यहां पर कर दी गई थी, ठीक है। चलिए, इसके अलावा और क्या किया गया था? इसके अलावा मेरे प्यारे साथियों, अब जो लेजिस्लेचर थी ना, विधायिका जो थी, इसका साइज बढ़ा दिया गया। और इसका जो साइज था इसमें यह कहा गया कि 70% लोग जो हैं अब वो इलेक्टेड हुआ करेंगे। और साथ में यहां पर क्या किया गया मेरे प्यारे साथियों, यहां पर जो आ, क्या कहते हैं, जो वोटिंग राइट है वो महिलाओं की तरफ भी आगे की तरफ बढ़ा दिया गया कि महिलाएं भी वोट कास्ट कर सकेंगी। हाँ भाई, हिमांशु बोल रहे हैं कि स्टक हो गया है। एक बार थम्स अप करके बता दीजिए, मैं दिखाई दे रहा हूं सभी को, सबको सही से सुनाई दिखाई दे रहा है? उस भाई का बेचारे का स्टक हो गया होगा, उसका दिमाग स्टक भी हो गया होगा, ये भी हो सकता है कई बार ना बहुत ज्यादा देर पढ़ लेते हैं। हाँ जी, तो ऐसी स्थिति में मेरे प्यारे साथियों ये कार्य किया गया। सेंट्रल में क्या कार्य किया गया? सेंट्रल के अंतर्गत गवर्नर जनरल तो मेन हेड थे ही, अब उनके पास में प्रमुख कार्य जो थे, मतलब विषयों का चूंकि बंटवारा हो चुका था, एक सेंट्रल विषय थे, एक प्रोविंशियल विषय थे, तो जो गवर्नर थे अब उनके पास में जो कार्य हुआ करता था वो सेंट्रल से संबंधित कार्य हुआ करता था। अच्छा, इसके अलावा और क्या किया गया? यहां पर जो वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी, जिसमें अभी तक एसपी सिन्हा जैसे एक ही व्यक्ति की एंट्री थी, अब उसमें छह सदस्यों में से तीन सदस्य इंडियन होने लगे थे। पहले क्या होता था, छह सदस्यों में से केवल एक भी सदस्य नहीं था। 1909 में एक सदस्य एसपी मतलब एस सत्येंद्र सिन्हा होने लगे थे और 1919 में इनकी सदस्यों की संख्या बढ़ा करके तीन कर दी गई थी। गवर्नर जनरल को अधिकार दिया गया कि वो अध्यादेश पारित कर सकता है। अध्यादेश पारित करने का अर्थ क्या हुआ? जब कैबिनेट मतलब विधायिका उसमें नहीं है तो वो अपने आदेश पारित कर सकता है, जैसे वर्तमान में होता है। राष्ट्रपति आर्टिकल 123 के तहत अध्यादेश पारित करता है और राज्यपाल आर्टिकल 213 के तहत अध्यादेश पारित करता है। ये दो बातें आप लोगों को याद करनी चाहिए। अच्छा, और क्या किया गया? और इसके अलावा मेरे प्यारे साथियों एक काम और किया गया, और वो क्या था?
बाई कैमरल व्यवस्था अपनाई गई। बाई कैमरल व्यवस्था का मतलब क्या हुआ? जैसे आज हमारे देश में लोकसभा और राज्यसभा है, एग्जैक्टली ऐसे ही अंग्रेजों के टाइम पर भी उस समय की राज्यसभा और लोकसभा बनाई गई, है ना। तो उस समय की राज्यसभा और लोकसभा को क्या कहा गया? लेजिस्लेटिव असेंबली और काउंसिल ऑफ स्टेट कहा गया। लेजिस्लेटिव असेंबली बोले तो लोकसभा और काउंसिल ऑफ स्टेट बोले तो राज्यसभा। ये उस समय उन लोगों ने बना दी थी। अब आप इससे अंदाजा लगा के देख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब इसके अलावा और क्या-क्या हुआ था मेरे प्यारे साथियों? इस लेजिस्लेटिव असेंबली में जो बनाई गई है, इसमें कुल सदस्यों की संख्या 145 रखी गई थी, जिसमें से 41 नॉमिनेटेड थे और 104 इलेक्टेड सदस्य रखे गए थे, ठीक है ना। तो ये चीज आप लोग अतिरिक्त रूप से याद रख सकते हैं, 41 नॉमिनेटेड और 104 इलेक्टेड थे। इन इलेक्टेड मेंबर्स में से मुस्लिम्स अलग से थे, यूरोपियंस को भी अलग से जगह यहां पर दी गई थी, ठीक है ना। इसके अलावा यहां पर लैंडलॉर्ड्स भी थे, यहां पर दो सिख भी रखे गए थे और दूसरा इंडियन कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए दो सामान्य व्यक्ति भी रखे गए थे। ये सारा कार्य यहां पर मेरे प्यारे साथियों किया गया था। किसके अंतर्गत? ये पूरा की पूरा लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर की बात थी। जो काउंसिल ऑफ स्टेट था, जिसको आप राज्यसभा कहते हैं, उसमें सदस्यों की संख्या केवल 60 रखी गई थी। कितनी रखी गई थी? 60 रखी गई थी काउंसिल ऑफ स्टेट के अंदर सदस्यों की संख्या, ठीक है। 60 के अंदर से 27 जो थे वो नॉमिनेटेड थे, 23 इलेक्टेड थे, यानी कि यहां पर इलेक्टेड की जो संख्या है वो बढ़ा दी गई थी। ऊपर वाले में क्या हो रखा था, यहां पर भी यानी कि जो आपका क्या कहते हैं, जो मैंने इससे पहले वाला जो आपको बताया उसमें क्या था, जो जो लोकसभा थी उस समय की, उसमें भी इलेक्टेड्स की संख्या ज्यादा थी। तो एक प्रकार से अगर आप लोगों ने देखा तो इस पूरी प्रक्रिया के अंदर जो कार्य हुए थे उसमें धीरे-धीरे प्रतिनिधित्व को इंक्रीज किया जा रहा था। ये जो प्रतिनिधित्व इंक्रीज हुआ, जिसमें कि वोटिंग राइट महिलाओं को भी दिया गया, इसके अलावा सदस्यों की संख्या भी बढ़ाई गई, ये सारा कार्य मेरे प्यारे साथियों एक प्रकार से भारतवासियों के बढ़ते प्रतिनिधित्व का परिचायक था। अब अंग्रेजों ने कहा कि अगर आप लोग सही सरकार चला ले गए, क्योंकि राज्यों में प्रोविंशियल लेवल पर आप लोगों को सरकार दे दी गई है, अगर आप लोग सही से सरकार चले ले गए तो भविष्य में हम लोग इसकी समीक्षा करने के लिए एक कमीशन भेजेंगे 10 साल बाद, और वो 10 साल बाद आने वाला कमीशन जो है वो भैया 1927 में ही आ गया, जिसकी वजह से विरोध हुआ था, जिसे आप साइमन कमीशन कहते हैं। आना तो वो 1929 में था कि भाई समीक्षा 10 साल बाद होगी, फिर भाई पहले ही क्यों आ गए आप लोग? तो बस यहीं से सारा बवाल फैल गया। लोगों ने साइमन गो बैक के नारे लगाने शुरू कर दिए। अब भाई लोग साइमन गो बैक के नारे लगा रहे थे, तो दूसरी तरफ क्या होता है, अंग्रेज हमसे तंग आ गए कि यार इनके लिए इतना करो और ये हमारे साथ नहीं दे रहे हैं, तो उन्होंने रॉलेट एक्ट पारित कर दिया। रॉलेट एक्ट में कहा कि जितने भी दंगाई और विद्रोह करने वाले लोग हैं, इन्हें बिना पूछे उठा करके अंदर डाल दो, बिना पूछे पूछ करके अंदर डाल दो। तो भाई साहब कहते हैं कि काला कानून पास किया गया था।
मतलब बिना अपील, बिना दलील, बिना वकील का एक कानून पास कर दिया गया, जिसमें से हम लोगों को उठा उठा करके अंदर डालने शुरू कर दिए। और भाई साहब ऐसी स्थिति में जब लोग इस रॉलेट एक्ट का विरोध कर रहे थे तो जलियांवाला बाग नामक स्थान पर जो सिख थे बैसाखी के पर्व पर इकट्ठे हुए और सत्याग्रहियों में या फिर हड़ताल करने वालों में सत्यपाल जी और सैफुद्दीन किचलू, इनको अंग्रेजों के द्वारा गिरफ्तार किया गया था, तो इनके समर्थन में नारे लगा रहे थे। तब जो थे वो जनरल डायर जो है वो आते हैं, ब्रिगेडियर डायर, और वो आकर के गोली चला देते हैं। घटना थी 13 अप्रैल 1919 की। ऐसी स्थिति में जलियांवाला बाग मैसेकर होता है, 379 लोग यहाँ मारे जाते हैं। जो आदेश देने वाला व्यक्ति था उसका नाम माइकल ओ डायर था, जिसको बाद में 1940 में किसने मार दिया? उधम सिंह ने। ये सारी की सारी बातें आज मैंने मॉर्निंग में भी आप लोगों को पढ़ाई थी। उम्मीद है आप सब लोगों को ये सारी बातें यहां से आगे रिलेट हो गई होंगी। तो देखिए कहां से कहां तक चीजें चलती हुई आई। हमने आपको 1917 बताया मांटेग्यू घोषणा के बारे में, 1919 बताया मार्ले मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड सुधारों के बारे में, 1919 के बाद में 1927 साइमन के बारे में, साइमन के बाद में 1919 रॉलेट के बारे में, 1919 रॉलेट के बाद में जलियांवाला बाग के बारे में, ठीक है ना। तो ये सारी बातें आपको मालूम होनी चाहिए जो हमने आप लोगों को बताई हैं, ठीक है ना। चलिए, तो ये सारी की सारी चीजें जो हैं आपके क्लियर हो जानी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, साइमन 1927 में आया था, रॉलेट 1919 में आया था। मतलब रॉलेट जो है वो इसी के विरोध में आया था कि हम लोग जो है ना इससे खुश नहीं थे। एक चीज जो मैंने आपको अभी बताई, 1927 में साइमन था, लेकिन असल में 1919 का जो एक्ट आया था हम इसके विरोध में थे। हम इसके विरोध में थे क्योंकि हम लोग तो एक्सपेक्ट ये कर रहे थे, हम क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे, हम लोग तो ये एक्सपेक्ट कर रहे थे ना कि अंग्रेज जो है वो हमको विश्व युद्ध के खत्म होते ही सरेंडर कर देंगे, कह देंगे कि आप ही संभाल लो इस देश को। तो हम लोगों की आजादी हमारी उम्मीद थी, लेकिन अंग्रेजों ने हमारी आजादी पे पानी फेर दिया ना। तो हमने आजादी के विरोध में, उसके मतलब 1919 के विरोध में नारे लगाए, तो उठा करके साहब इन्होंने एक्ट पारित कर दिया। एनीवे, चलिए सवाल पूछा गया है कौन से एक्ट के तहत, अब जल्दी से इसका आंसर कर दीजिए फिर आज की क्लास की छुट्टी की जाए। किस अधिनियम के तहत प्रांतों में द्वैत शासन की स्थापना की गई थी? द्वैत शासन की स्थापना कौन से अधिनियम के तहत की गई थी, बताइए। बिल्कुल हो गया 1919। नेक्स्ट है, द्विसदनीय विधानमंडल का प्रावधान निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा किया गया था? अभी हाल बता दिया। अब आपको मैंने जो पॉइंट बोले हैं वो सारे के सारे पॉइंट यहां दिखाई दे रहे हैं, क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, लंदन में भारत के उच्चायुक्त का कार्यालय किस अधिनियम के माध्यम से स्थापित किया गया था? ये अच्छा प्रश्न है। अच्छा क्यों है? असल में क्या है मेरे प्यारे साथियों कि लंदन में जो कार्यालय स्थित था ना, उस लंदन में सचिव का कार्यालय था, और सचिव के कार्यालय के अंदर भारतवासियों की तरफ से जो व्यवस्थाएं की गई थी उस व्यवस्था में 15 सदस्यीय व्यवस्था थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अधिनियम के तहत प्रत्यक्ष निर्वाचन सिद्धांत को मान्यता दी गई थी? किस अधिनियम के तहत प्रत्यक्ष निर्वाचन सिद्धांत को मान्यता दी गई थी? मैंने आपसे कहा ना वोटिंग इंट्रोड्यूस की गई थी यहाँ से, तो ये सारी की सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अविनाश, तो इसका मतलब अब तो टॉप कर रहे होंगे बेटा, क्वेश्चन रिपीट होके आ रहे हैं तो अब तो गिफ्ट ले ही जाओगे आप, है ना? गुड है यार, शाबाश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1919 में भारत सरकार अधिनियम का दूसरा नाम क्या था? सब लग रहे हैं ना आप सारे के सारे हलवा क्वेश्चंस। एनटीपीसी में सारा आ गया, चलो ये भी अच्छी बात है, गुड। 1919 में भारत सरकार अधिनियम के तहत कौन सी बात सही नहीं है? Assembly could not ask for any information about the government, franchise is limited, मताधिकार सीमित रखा गया, although some expenditure department were transferred, the government remained completely in control of the finances, the assembly had no control over the viceroy. बताइए कौन सा कथन जो है इसके अंदर सही नहीं है? अभी तक जो निर्वाचन का सिद्धांत था वो 1909 के अंतर्गत केवल मुसलमानों को दिया गया था, क्या इसका विस्तार हुआ था? अब इसे बढ़ा करके सिख, ईसाई और एंग्लो इंडियंस एवं यूरोपियंस को दे दिया गया था, ठीक है। 1919 के अधिनियम के द्वारा प्रांतीय सरकार को क्या किया गया? मतलब जो प्रांतीय सरकार है इसको पावरफुल बना दिया गया, इसको कैसा किया गया? मतलब जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है इसको यूजलेस बना दिया गया, क्या किया गया? यार आज दो बजे वाली क्लास लेने की हिम्मत नहीं हो रही है, क्या किया जाए? बैठा नहीं जा रहा है, स्ट्रेन हो रहा है बहुत ज्यादा। हम्म? छुट्टी करनी पड़ेगी यार, मुझसे बैठा नहीं जा रहा है, बहुत देर से सुबह से बैठा हुआ हूँ, हालत खराब है। 1919 के अधिनियम द्वारा प्रशासन के क्षेत्र में in the field of administration by the act of 1990 centralisation policy को इंक्रीज किया गया, डिसेंट्रलाइजेशन को किया गया, ऑटोनॉमी ऑफ द प्रोविंसेस जो थी उनको खत्म कर दिया गया। क्या किया गया था? मतलब सेंट्रलाइजेशन हुआ था, डिसेंट्रलाइजेशन हुआ था, अधिकारों का मतलब केंद्र से राज्यों को अधिकार दिए गए थे या राज्यों के अधिकार भी केंद्र ने ले लिए थे, सीधी सी बात है।
आज शाम को लेकिन डिस्कशन सेशन लेकर के आएंगे साढ़े सात बजे, ठीक है ना? हाँ जी, गवर्नर जनरल का कार्यकाल कितने वर्ष का होता था? ये अच्छा सवाल है, बहुत ही प्यारा सवाल है। गवर्नर जनरल सुनते तो हम बहुत हैं, इनका कार्यकाल कितने साल का होता था? डन, पांच साल का। उन्नीस सौ उन्नीस में भारत सरकार अधिनियम के अनुसार केंद्रीय विधानसभा का कार्यकाल कितने वर्षों का था? केंद्रीय विधानसभा जो बनी थी उसका कार्यकाल कितने साल का था? यह बहुत ही अच्छा सवाल है। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही, फिर मुलाकात करते हैं अगली क्लास में, ठीक है बेटा? Thank you so much, see you बेटा।